हेलो एवरीवन, मैं हूं कोशिला और आप सभी का स्वागत है मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में। अभी बज रहे हैं सुबह के छः। सोनल जो है वो रेडी हो चुकी है, कर रही है वो नाश्ता। आज मैंने नाश्ता में बनाया था रोटी और दाल है, दाल का तड़का बनाया था। जो ग्रीन वाले मूंग दाल आते हैं ना, उसी दाल का मैंने तड़का बनाया हुआ है। और सुबह सुबह ना उसे सूखा सूखा उतना ज़्यादा उतरता नहीं है रोटी रोटी के साथ, तो मैंने दे दिया था उसे चाय। और अभी देखिए घर के सारे काम ख़त्म करने के बाद यहाँ पे मैंने सीनू को भी रेडी कर दिया है। अभी बज रहे हैं सवा सात के लगभग हो चुके थे। और हमेशा इसका आदत है ना, दूध पी लेता है, उसके बाद ये बोलता है, जब मैं इसे बैग वगैरह टांग देती हूँ ना, तब ये बोलता है कि मुझे टॉयलेट आई हुई है।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ कोशिला और आप सभी का स्वागत है मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में। आज आज है दिन मंगलवार और आज ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा मौसम किया हुआ है, देख सकते हैं। मतलब बिल्कुल भी धूप नहीं है। और अभी जस्ट मैं आई हूँ अपने बाबू को स्कूल छोड़ के। तो आज का जो ब्लॉग है मेरा वो रहेगा कि सभी के स्कूल जाने के बाद, मेरा मतलब मेरे बच्चों के स्कूल जाने के बाद मैं कैसे सारे काम करती हूँ। जो भी छूट छूट जाता है ना सारा काम, सुबह में देखिए क्योंकि स्कूल जाना होता है ना तो बच्चों को जल्दी जल्दी उन्हीं का सारा काम करना होता है, घर का कुछ भी काम नहीं होता है। तो वही सब चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पे लाइक कमेंट कीजिए और खूब सारा प्यार दीजिए। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिएगा।
तो अभी बज रहे थे फ्रेंड्स पौने आठ और यहाँ पे देख सकते हैं मेरा किचन का क्या हाल है। कुछ बर्तनें भी हैं सिंक में और किचन ना बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, क्योंकि देखिए सुबह में सबके लिए नाश्ता बनाना होता है, सीनू के लिए टिफ़िन बॉक्स तैयार करना होता है, तो इस वजह से पूरी चीज़ें अस्त व्यस्त हो चुकी हैं। और आज मैंने फिर से सीनू के लंच बॉक्स में लीची जो है ना वो डाल दिया है, जो हमारे बगल में ही है। और अभी देखिए सबसे पहले मैं ना किचन की साफ़ सफाई में लग जाऊंगी। जितने भी बर्तन हैं ना धुलने वाले वो सारा मैं सिंक में डाल दूंगी। देखिए इस तरह से बर्तन साइड कर देने से ना और सभी चीज़ों को उनके सही जगह में रख देने से ही हमारा किचन जो है ना बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है और आपको उतने ज़्यादा करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। बस सभी चीज़ों को सही जगह पे रखने से ही ना हमारा किचन जो है वो क्लीन हो जाता है, साफ़ हो जाता है। हमारी आदत है ना कि रात में ही बर्तन वगैरह धो के रात में ही किचन साफ़ कर देने का। और यहाँ पे सुबह में भी एक बार मैं साफ़ कर देती हूँ, उसके बाद जब नाश्ता बन जाता है उसके बाद में फिर से करती हूँ। इससे क्या होता है ना, किचन आपका हमेशा क्लीन रहता है, ज़्यादा उतना गंदगी नहीं फैली रहती है और और सामान है ना सब परफेक्ट जगह पे रहता है, तो ऑलरेडी हमारा किचन सेट रहता है। तो यही है मेरा किचन को साफ़ रखने का तरीका।
और यहाँ पे अभी देखिए किचन का शेल्फ वगैरह साफ़ करके सभी बर्तनों को जो कि रात में धुले हुए थे ना, उनको बर्तन स्टैंड में रख के यहाँ पे अभी मेरे जितने भी बर्तन निकले हैं ना, वो सारे बर्तन में एक करके, एक एक करके सारे बर्तनों को धो दूँगी। और इस तरह से मेरा किचन जो है पूरा क्लीन हो जाएगा। लास्ट में जाता है यहाँ पे मेरा झाड़ू करना। और नीचे भी देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें ना अस्त व्यस्त हो गई हैं, डब्बे वगैरह जैसे कि आटा का डब्बे हो गया और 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 भी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें ना सुबह में हड़बड़ हड़बड़ में बिल्कुल भी अच्छे से नहीं रखा पाता है। और सुबह में देखिए हम जैसे हाउसवाइफ का ना कभी भी एक रूटीन नहीं रहता है। हम लोग जैसे फैमिली मेम्बर्स के का जो होता है समय, रूटीन, उन लोग के अनुसार ही चलना पड़ता है। जैसे पहले था कि मैं सबसे पहले किचन क्लीन करती थी, पूरे घर क्लीन करती थी, बच्चों का जब लेट स्कूल था तब उसके बाद मैं सारा किचन में आती थी और फिर किचन में नाश्ता वगैरह बनाती थी। लेकिन अब है कि पहले नाश्ता बनाना है, उसके बाद क्लीनिंग का काम निपटाना है, क्योंकि बच्चे लोग को जल्दी स्कूल जाना है और बच्चे लोग रहते हैं ना तब तक घर बिल्कुल भी साफ़ नहीं हो पाता है अच्छे तरीके से, तो उनके जाने के बाद ही बिल्कुल अच्छे से साफ़ सफाई हो जाती है। किचन को साफ़ करने के बाद यहाँ पे देखिए मैं आ गई हूँ अपने बेडरूम और यहाँ का बेडशीट वगैरह मुझे चेंज करना था तो वो भी मैंने कर लिया है। और आज मैं सारे बेडशीट, मच्छरदानी वगैरह और एक चादर भी हम लोग ओढ़ते हैं, क्योंकि बाबू की वजह से सुबह सुबह पंखा चलते हैं और ना सुबह सुबह थोड़ा सा मौसम भी चेंज हो जाता है ना, तो थोड़ी सी ठंडी हो जाती है, तो इस वजह से एक चादर भी था तो वो सब मुझे आज वॉश करने हैं। और बिस्तर वगैरह चेंज करने के बाद यहाँ पे कर दे रही हूँ मैं सारे रूम को साफ़ सफाई कर दे रही हूँ। पर्दे वगैरह ना हम लोग कुछ ही दिन पहले धोए थे, एक वीक हो गया होगा। और सोफ़ा कवर है वो भी हमने धो दिए थे, लेकिन ये जो रेक है ना इसका हम लोगों ने पर्दा नहीं धोया था। क्यों नहीं धोया था वो मुझे तो बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा है, बट हम लोग ने इस इस रेक का पर्दे को ना नहीं धो पाए थे, तो आज मैं इस पर्दे को धो देती हूँ। और वैसे भी मतलब एक ही बार में सारे कपड़े निकालती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, इस वजह से मतलब थोड़े थोड़े करके ही निकालना मुझे लगता है ठीक रहता है, एक ही दिन में बहुत ज़्यादा हेडेक हो जाता है। और अभी देखिए सारा रूम का, सारे पूरे घर का साफ़ सफाई हो चुका था, झाड़ू हो चुका था, डस्टिंग भी मैंने कर दी। और उसके बाद यहाँ पे भी जा रही हूँ मैं पोछा लगाने के लिए। और पोछा मैं ना हमेशा अलग अलग चीज़ों से ही करती हूँ, कभी फिनाइल, कभी हो गया हमारा डिटोल और कभी-कभी सर्फ, ऐसे मैं करती हूँ। डेली एक ही चीज़ से नहीं करती हूँ। और कभी-कभी तो होता है ना दिन में अगर दो बार करती हूँ पोछा तो मॉर्निंग में कुछ ना कुछ इस्तेमाल करती हूँ, जैसे सर्फ, डिटोल या कुछ भी चीज़ें। लेकिन शाम में जब भी पोछा मारती हूँ तो सिंपल पानी से ही मार देती हूँ, क्योंकि बस दिन भर जो हवा चलती है ना उससे जो धूल आते हैं उसकी वजह से बस साफ़ करना होता है और मॉर्निंग में तो कुछ ना कुछ मैं डालती हूँ। तो अभी मैं कर ले रही हूँ, फटाफट से पोछा मार ले रही हूँ और गर्मियों के दिन में तो डेली पोछा मारना ही है फ्रेंड्स और बिना पोछा मारे ना आपको घर जो है ना बिल्कुल भी साफ़ नहीं लगेगा। और मेरे यहाँ बच्चे भी हैं, प्लस मेरे पेट्स भी हैं, डॉगी है, बिल्ली है, तो बहुत ज़्यादा तो उनके बाल भी रहते हैं, तो मैं डेली पोछा मारती हूँ। तो अभी देखिए झाड़ू हो गया, पोछा हो गया और ये दोनों काम होने के बाद ही मैं यहाँ पे नहा ली हूँ और ये दोनों काम हो जाते हैं ना तो लगता है कि हाँ चलो सारा काम ख़त्म हो चुका है। काम ख़त्म करने के बाद यहाँ देखिए मैंने एक तरफ ना चूल्हे पे पतीला पे चावल डाल दिए हैं और दूसरी तरफ मैं यहाँ पे चीला बनाने के लिए आ गई हूँ। तो आज मैं नॉर्मल ऐसी चीला बना ले रही हूँ, आटे का घोल बना के हल्का सा नमक डाल के, क्योंकि थोड़ा सा लेट हो चुका था, करीब नौ बज चुके थे, एक घंटा तो लगता ही है घर की साफ़ सफाई करने में। और अभी मतलब फिर से अभी करीब एक ही घंटा मेरे पास टाइम है, एक से डेढ़ घंटा, इतने में ही मुझे चावल बनाने हैं और सब्जियां भी बनानी है और साथ में नाश्ता के लिए मैं यहाँ पे मैं चीला बना ले रही हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे अभी मैं नाश्ता कर ले रही हूँ चने सॉरी दाल तड़का के साथ, यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैंने जो तड़का बनाया है ना वो ज़्यादा लिक्विड नहीं है, तो सूखा सूखा ही है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। और अभी देखिए चावल भी मैंने चढ़ा दिए हैं, वो अभी पके हुए नहीं हैं। तो अभी मेरे पास टाइम है यूट्यूब के लिए, अभी कोई नहीं रहता है ना तो मैं थोड़ा सा वीडियो एडिट कर लेती हूँ और अपने लिए थोड़ा सा टाइम ले लेती हूँ। उसके बाद देखिए ये सब करते हैं ना आ, मतलब लगभग मेरे चावल पक चुके थे और यहाँ पे मैंने हमेशा पतीला पे ही चावल बनाती हूँ। तो यहाँ पे मेरे चावल पक चुके थे तो मैंने इसे पसा दिया है। और अभी देख सकते हैं मेरे जो कपड़े हैं ना वो भी सूख चुके मतलब धुल चुके थे, तो यहाँ पे मैं सूखने के लिए डाल दे रही हूँ। और देखिए कितनी तेज़ धूप है ना, बहुत जल्दी ही ये सूख जाएंगे, बल्कि बारह बजे तक आसपास ये ना सूख जाएंगे क्योंकि ये बहुत पतले पतले हैं। और पता है आजकल इतनी ज़्यादा हड़बड़ी हो जाती है ना सुबह बच्चों के स्कूल की वजह से, मतलब आ, हो गया है एक महीना से भी ज़्यादा, लेकिन कभी न कुछ ना कुछ आ, किसी चीज़ की वजह से ना थोड़ी सी हड़बड़ाहट हो ही जाती है।
एवरीवन, अभी देखिए बज रहे हैं, अभी बज रहे पौने ग्यारह, मतलब दस पैंतालीस में ना सीनू का छुट्टी हो जाती। तो अभी मेरे सारे काम ख़त्म हो चुके हैं, बस आज मेरी सब्जियां नहीं बनी है तो वो मैं आके बना लूँगी। तो अभी मैं जा रही हूँ सीनू को लाने के लिए, तो चलिए।
अभी देखिए फ्रेंड्स, सीनू को लेके आने के बाद मेरी सब्जियां नहीं बनी हुई थी, तो आज मैं सब्जियां बना रही हूँ। जो उड़द दाल की जो मैंने बड़ी बनाई थी ना उसकी और आलू के साथ मिक्स सब्जी, तो ये ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल में प्याज मिर्च भूनने के बाद आलू को भी फ्राई कर लिया है। और सबसे पहले तो मैंने जो उड़द की जो बड़ियाँ आती है ना उसको एकदम चूरा बना लिया है कूट के, और उसके बाद उसको फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैं इसको मिक्स करके आलू के साथ सब्ज़ी बना दे रही हूँ। तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इजी भी है। और यहाँ पे देखिए दोनों को भूनने के बाद यहाँ पे जितने भी नॉर्मल मसाले आते हैं ना, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और आ, काली मिर्च पाउडर, इन सभी को डाल के अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मसालों के साथ ना मैंने इसे अच्छे से भून दिया है। तो ये ना बहुत ही ज़्यादा इजी है और टेस्टी भी लगता है। और आजकल ना गर्मियों में मतलब मतलब डेली डेली बाहर का जाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है, सब्ज़ी वगैरह लेने का भी। और उतनी मतलब उतनी ताज़ी सब्ज़ियाँ भी नहीं आ रही है ना। तो मैं तो कोशिश करती हूँ कि जो घर में है उसी की मैं सब्ज़ियाँ वगैरह बनाऊँ, उसी से मैं काम चलाऊँ। और मैं ज़्यादा सब्ज़ी वगैरह में उतना ज़्यादा ये उतना चिंता नहीं करती हूँ, जो है उसी से मैं काम चला लेती हूँ। लेकिन हाँ ये भी है कि बच्चों को लग, हरी सब्ज़ियाँ खिलाना भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा लंच रेडी हो चुका है। यहाँ पे सोनल भी स्कूल से आ चुकी है और करीब बज रहे थे अभी साढ़े बारह। तो हम लोग जा रहे हैं ना लंच करने के लिए और सीनू को मैंने पहले ही खिला दिया है। तो देख सकते हैं वो कैसे बदमाशी कर रहा है। और अभी देख सकते हैं फ्रेंड्स बज रहे थे करीब डेढ़ बज गए थे और सभी कोई सो रहे हैं और मुझे भी नींद आ रही थी बट यहाँ पे ना मेरे पर्दे सूख चुके थे और रेक ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, आप लोग देख सकते हैं बिना पर्दे के। और मुझे ना इस पर बोर्ड भी लगवाना है, जो लकड़ी के आते हैं ना कबर्ड, वो लगवाना है। लेकिन अभी तो मेरे पास पर्दे ही हैं और वो भी एक ही है तो मैं इसी से एडजस्ट कर ले रही हूँ। और कर भी क्या सकते हैं ना फ्रेंड, आपके पास जो है उसी से काम चलाना चाहिए, बाकी सारी चीज़ों का चिंता करने से कोई कोई फ़ायदा नहीं होता है है ना। और पता है आजकल का मौसम भी ना बहुत ज़्यादा ख़राब है फ्रेंड्स, मतलब सुबह में तो हल्की ठंडी रहती है लेकिन दिन भर इतनी तेज़ धूप रहती है कि हालत ख़राब हो जाती है। आदमी करे तो क्या करे, कुछ भी समझ में नहीं आता है, लेकिन कर भी क्या सकते हैं ना फ्रेंड्स, जो है जैसा है उसमें एडजस्ट करना ही पड़ता है। तो चलिए आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक था। वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पे लाइक कमेंट कीजिए, खूब सारा प्यार कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं फिर न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you and bye bye.